सो, कल Tata Motors के डीमर्जर की न्यूज आ गई, उस पर एक छोटा सा स्मॉल वीडियो बनाया था। इस डीमर्जर को थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश यहाँ पे इस वीडियो में करने वाले हैं। तो मैंने ऑलरेडी एक नोट एक्स पे यानी कि ट्विटर पे शेयर की है, कम्युनिटी पोस्ट भी डाल दी है इसके रिलेटेड, तो वहां पे आपको वो डिटेल्स मिल जाएंगे। उसी को थोड़ा सा समझाने की कोशिश मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। बहुत सारी reports are already out on Tata Motors की ये कैसे लगता है डीमर्जर, तो उसी में थोड़ा सा हमारा एनालिसिस भी आप लोगों के सामने मैं रखने वाला हूं। सो इमीडिएट इंपैक्ट होगा क्या कुछ वैल्यूएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से? तो I think news positive है कि डीमर्जर हो रहा है, उसको एक्चुअली 12 से 15 महीने लगने वाले हैं, बट स्टिल मार्केट ने इस न्यूज को काफी पॉजिटिवली रिएक्ट किया है, एंड that's why आज जो भी स्टॉक ऊपर है वो उसी का नतीजा है। But over the shorter duration जो इंपैक्ट होना था वो हो गया है। Now it is over the medium term, इसका क्या इंपैक्ट होगा ये देखना होगा। बट वैसे देखा जाएगा तो ऑलरेडी ये जो यूनिट्स थे, कमर्शियल व्हीकल का यूनिट, पैसेंजर व्हीकल का यूनिट, पैसेंजर व्हीकल में आईसी इंजन का अलग से, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का अलग से, या फिर जेएलआर का अलग से बिजनेस, तो ये सॉर्टेड तरीके से ये वर्कआउट हो रहे थे। बट अगर इस पे कंप्लीट फोकस करके किया जाएगा, इंडिविजुअल बिजनेसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से किया जाएगा, so definitely that will add a good amount of value over the medium to long term, and that's why ये डीमर्जर यहाँ पे किया गया है। सो I think uh, अभी जैसे डीमर्जर हो गया है तो individual businesses will start focusing more on more their strengths rather than किसी और के uh, कुछ वीकनेसेस है उसको कवर करने के लिए फाइनेंशियल्स वगैरह uh, मतलब अननेसेसरी यूज हो रहे हैं। तो it's always better कि कौन सा बिजनेस कैसे कर रहा है, थोड़ा मार्जिन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आने वाले समय में इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। नाउ uh, सबसे ज्यादा जो पोटेंशियल नजर आ रहा है वो Tata Motors के पैसेंजर व्हीकल बिजनेस में नजर आ रहा है, because एक तो आईसी इंजन वैसे देखा जाएगा तो पहले मतलब 1991 में पैसेंजर व्हीकल में ये कंपनी आई थी और obviously the focus was majorly on the IC engine because at that point of time electric vehicles के बारे में कोई बात भी नहीं कर रहा था। सो, उस पर फोकस करके इन्होंने थोड़ा बहुत मार्केट शेयर लेने की कोशिश की। इंडिका ये जो उनका एक वेरिएंट था वो काफी अच्छा चला भी, एंड उसके बाद थोड़ा सा एक डिनायल यहाँ पे मार्केट शेयर डिनाई हुआ, डिनायल मोड में था इनका। सो so, वो एक काफी लंबे समय के लिए चला। फिर 2008 में जब जेएलआर को एक्वायर किया गया तो वहां से धीरे धीरे, मतलब इमीडिएटली नहीं हुआ, धीरे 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 इनके जो डिजाइन्स थे वो थोड़ा अडॉप्ट करने शुरू हो गए, अच्छे इंप्रूव होने शुरू हो गए। एंड एक्चुअल जो पॉजिटिव, सबसे बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट जो आया था Tata Motors में वो पोस्ट 2020 यानी पोस्ट कोविड जो था वो काफी अच्छा खासा फोकस इस, इस इनके गाड़ियों पे, वेरिएंट्स पे आ गया था। सो I think क्या ऐसा चेंज किया इन्होंने, तो एक तो मेजरली सेफ्टी फीचर्स बहुत ज्यादा यहाँ पे इंप्रूव हो गए Tata Motors में, सो वो एक रीजन था। और इसी वक्त, यही वो वक्त था जब मारुति के, मारुति के गाड़ियों पे सेफ्टी फीचर्स के बारे में क्वेश्चन मार्क्स बहुत ज्यादा रेज होने शुरू हो गए थे। एंड थोड़ा-थोड़ा जो डिस्पोजेबल इनकम है वो भी यहाँ पे इंडियंस में, इंडियंस का बढ़ा था। तो obviously with it's not only about fuel efficiency but better design, better safety, इस पे भी फोकस करना शुरू कर दिया लोगों ने। सो डिजाइन्स भी इनके काफी अट्रैक्टिव, अ, आने लगे, नई नई वेरिएंट्स में हमने देखा है। फीचर रिच व्हीकल्स, अ, यहाँ पे Tata Motors के पैसेंजर व्हीकल्स बनने शुरू हो गए। तो ये सारे फैक्टर्स थे जो इनकी ग्रोथ ट्रेजेक्टरी में काफी बढ़िया रोल प्ले कर रहे थे। So I think potential of Tata Motors, uh, passenger vehicle business जो है that has, that is also one of the reasons कि यहाँ पे डीमर्जर होता हुआ हमें दिख रहा है। Now company के लॉन्ग टर्म गोल्स क्या है एंड ईवी पेनिट्रेशन पे कंपनी क्या सोच रही है। तो ऑब्वियसली हम देख रहे हैं कि जब भी, अ, ये सारी गा-, गाड़ियों के जब नंबर्स सामने आते हैं, क्वार्टरली नंबर्स आते हैं, मंथली नंबर्स आते हैं, तो वहाँ पे आईसी इंजन के कितने व्हीकल्स, अ, सेल हुए हैं एंड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स कितने सेल हुए हैं, ये सारे नंबर्स हम देखते हैं। और वहाँ पे कंसिस्टेंटली एक पोल पोजीशन लेके Tata Motors के ईवी, अ, बिजनेस ने ले चुका है इंडिया में, अ, अराउंड 75-80% के बीच में करंट मार्केट शेयर है। And this market share will go down over the period, but still I strongly feel that they are not going to leave their pole position in EV business, that's for sure, क्योंकि इतना एग्रेशन अभी तक बाकी किसी कंपनी ने ईवी बिजनेस में नहीं लिया है and that's what is currently, uh, it is showing. Then काफी एम्बिशियस प्लान्स भी है regarding electric vehicles Tata Motors के। In F Y twenty six, uh, 10 नए वेरिएंट्स, uh, Tata Motors electric vehicles में यहाँ पे लॉन्च करने वाला है एंड 50% ऑफ द वॉल्यूम जो नई गाड़ियाँ ये बेचने वाले हैं by 2030, 50% of the vehicles they are going to sell, 50% of them are going to be electric vehicles. That's what the, uh, focus currently the company is having. So obviously जो एक, uh, इंडस्ट्री दिख रही है जिसकी तरफ कंप्लीट एक शिफ्ट होता हुआ दिखा, देखा जा रहा है, उसमें ऑलरेडी पोल पोजीशन लेना एंड एक एग्रेशन के साथ मा-, मा-, वहाँ पे, अ, वॉल्यूम का जो शेयर होगा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का वो भी बताना, I think कहीं ना कहीं Tata Motors is looking really, uh, aggressive and positive about this particular initiative. Now थोड़ा सा फाइनेंशियल मैट्रिक्स के मैट्रिक्स के बारे में भी बात करना जरूरी है एंड मार्जिन एक्सपेक्टेशंस का कैसे रहने चाहिए। सो, अगर करंट, अ, एबिटा की मार्जिन की बात करते हैं प-, पैसेंजर व्हीकल्स पे, मतलब इसमें कंप्लीट आएगा, मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी आएँगे एंड आईसी इंजन, अ, व्हीकल्स भी आएँगे। तो टोटल जो, अ, मार्जिन है अभी पैसेंजर व्हीकल का वो है 6.5% का, जिसमें आईसी इंजन वाले जो व्हीकल्स है दे, उनका जो मार्जिन है क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी फोर में that number is at 9.4%। कितना? 9.4% and overall margin is at 6.5%। तो इसका मतलब क्या है?
इसका मतलब यह है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में EBITDA margin are still negative. Quarter three F Y twenty four के EBITDA margin in electric vehicle business अगर हम देखते हैं Tata Motors के, तो that number is minus eight point two percent. तो अभी तक प्रॉफिटेबिलिटी वैसे आ, नहीं आ, दिख रही है, आई एबिटा पॉजिटिव नहीं हुआ है ये बिजनेस, बट जिस तरीके से वॉल्यूम्स धीरे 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 बढ़ते जाएँगे तो आई थिंक ये पर्टिकुलर बिजनेस भी काफी बढ़िया एबिटा पॉजिटिव हो सकता है। वी ऑलरेडी सीन कैसे फॉरेन मार्केट्स में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे फोकस करने वाली कंपनीज ने अपने एबिटा मार्जिन्स को पॉजिटिव बनाया है and they are growing really well. Tesla की अगर एक एग्जांपल हम यहाँ पे देते हैं तो अगेन यहाँ पे टेस्ला फैंस will say अरे क्या कंपेयर कर रहे हो Tata Motors की इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को टेस्ला के साथ। I think this is a start, things will improve and that's what the evolution is all about. Now ये जो डीमर्जर प्रोसेस है ये कितने समय में होगी, तो ये 12 से 15 महीने में ये कंप्लीट होगी। सो एनसीएलटी के पास स्कीम ऑफ एनसीएलटी के स्कीम ऑफ अरेंजमेंट के अंडर ये सारी चीजें होने वाली है। Now there are lot of questions getting asked कि ये टाटा मोटर डीवीआर के का सा, के साथ क्या होगा। अभी तक मैंने तो इसके बारे में पढ़ा नहीं है, बट जो Tata Motors के साथ होगा वही डीवीआर के साथ भी हो सकता है। देयर इज अनदर पॉसिबिलिटी कि टाटा मोटर डीवीआर के शेयर्स ही Tata Motors नॉर्मल में कन्वर्ट किए जा सकते हैं। आई एम नॉट सेइंग कि इमीडिएटली हो जाएगा, बट जा सकते हैं। एंड उसके बाद अगर डी मर्जर ही हो जाएगा वहाँ पे और उसके बाद ये डीमर्जर की प्रोसेस फॉलो होगी तो I think there will be no confusion. But अगर इफ कंपनी वांट्स तो शायद वो डी डीवीआर को भी उसी तरीके से भी स्प्लिट किया जा सकता है डीमर्जर के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो, देखते हैं, लेट्स सी क्या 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 चीजें होती है। So definitely I think lot of analysis will come. This is a positive news from the medium to long term point of view for Tata Motors. In the shorter duration news काफी अच्छी है। We have seen, I am not again suggesting है कि ऐसा ही होगा, बट जब एचडीएफसी बैंक और एचडीएफसी लिमिटेड की मर्जर की न्यूज आई थी तो मार्केट ने बहुत पॉजिटिवली रिएक्ट किया था और उसके बाद एक ठंडा समय था, बट वहाँ पे रेगुलेटरी कंसर्न्स अलग है, स्पेसिफिकली रिजर्व्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, डिपॉजिट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसमें, इस केस में ऐसा कुछ होने नहीं वाला है, बट शॉर्ट टर्म में markets are quite gung ho about these kind of news, but over the longer horizon, medium to longer horizon, ये एक्चुअली प्रॉपरली एनालाइज हो सकता है। So let's see, let's wait for that particular thing to actually happen in the market. यानी कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात कर रहा हूँ, स्टॉक के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। Uh, और वैसे दो, दोस्तों फिर से एक बार अनाउंस कर दूँ, सिक्सटीन्थ ऑफ मार्च 2024 को हम मुंबई में एक ऑफलाइन सेशन ले रहे हैं, how to manage your retirement corpus या फिर how to manage your wealth. ये सेशन अगर आपको अटेंड करना है तो उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। You can book your seat, last few seats are remaining. आशा करूँगा आप जरूर हमसे मिलेंगे ऑन सिक्सटीन्थ ऑफ मार्च 2024। तो ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।